इसका साथ थोड़ा थे परेटरस न जाना मिला है वारे साथ हो यह वाला और यह वाला एक्जिट हॉल यह वीडियो अस्पेसल उन भाईयों के लिए बना रहा हूं जो खेती बाड़ी में और रखवाली करते हैं अपनी खेती की सुरक्सा के लिए जेंगली जानवर को भगान नबसकार दोस्तों कैसे हैं मेरे बाईयों आज का यह वीडियो उन भाईयों के लिए रहने वाला है जो खेती बाड़ी का काम करते हैं जो किसान लेवल के आदमीों होते हैं जो अपने बाई बाई करते हैं कियुक्कि कुछ एर्गन तो कौशली आती आपने जीयसा कि देख आज का है वीडियो इण ही एरगन पर रहेगा ये वीडियो उन भाई ये बना रहा हूँ जो खेती बाड़ी में और रखवाली करते हैं अपनी खेती की सुरुक्षा के लिए जंगली जानौर को भगाने के लिए जो साउंड कोर कागे लगाके फायर करते हैं यह वह एरगन है और ज्यादे प्राइज भी नहीं है इनकी सुरुवाद 45-5000 रुपई से हो जाती है और अपनी भाईयों के मतलब बजट में आती हैं खरीच सकते हैं और इनकी भी मैं पावर आपको दिखाऊंगा कि इनमें कितनी क्या पावर होती है वह सुरुवाद हम इस ड राज का होता है और यह यहापर लगाऊंगा इसको जब हम इसको लोड करते हैं तो उसकी बेल किसी की आगे और नहीं होनी चाहिए किमकि एक्सिडेंट की चांस बन जाते हैं बाई बोड़ा था सेप्टी की मादिन से फायर करें टार्गेट हो रहा हमारा देखते हैं इसको कि यह मैंने इसको हिट किया दोस्तों उमीद करता हूं थोड़ा से दीखें और यह इसका एक्जिट हो लिए रहा मतलब यह इसका एंट्री होल है और पीछे आपको यह दिया होगा दोस्तों यह इसका एक्जिट होल है मतलब दोनों कर नस्तरों में इसकी पावर थोड़ी चिक ठाग रही है तो हम इसको टार्गेट को बढ़ाते हैं एक इस्टू लोड लगाता है एक यह वाला भी लगाएंगे देखेंगे कि दोनों में कितना प्राइट्रेशन करेगा इन वाली यह मतलब हुई है ज्यादर प्राइज में का नहीं होता अपने दोस्त खरी सकते हैं है इसको यह हमने टार्गेट को लगा दिया है और इसमें पहले से भी एक पैनेटरेशन हो ले जो पहले वाले हैं और अब की बार में इसको ऐसे रखता हूँ देखते हैं इसको क्या दिखाएगा एक सोट रोड लगाकर देखते हैं कि जब हतियार लोड होता है तो इसकी बेरल किसी जोर करनी नहीं चाहिए और अब करते हैं और अब कि बार देखते हैं क्या रिजन्ट भी रहा है यह इसका एंट्री होल और यह एक्जिट होल और पैलेट इसको नहीं चुआ मतलब किसी कारण मिस हो गया दूसरी एरगन से ट्राइए करेंगे अब कि बार थोड़ा सा पास से मौरेंगे इसको टार्गेट को यह इसका ब्रेंड है यह इसका ब्रेंड है यहां कि मतलब इसका जो लुक है जो साइने है बिल्कुल मतलब इतने कंप्राइज में पावर को थोड़ा बहुत तो देखने हो फिलीसिंगे इसकी जो ग्रीपिंग होती देखो पकंडिक जैसे समतर्खते है तो इसको इस तरीके से पूरा फिट होता एकदम अब लगाट है इसका टावगे इसका साथ थोड़ा थे परेटरिसम जाना मिलना है हमारे इसाथ तो इसका एंट्री होल है यह वाला और यह वाला एंट्री होल और यह पार नहीं होगा मतलब इतने कंप्राइस में बहुत ज्यादर पावर नहीं मिलेगी पर इतना है थोड़ी सी ठीक ठाक है अगर मैंसे दूसरे पैलेट से चलाता तो साथ एक ही बाहर को लेवन को पाड़ कुछ जो बात होती है पैलेट्स के उपर डिप चार से पास दिन में घर पोच जाएगा बलकुल बैश राइफल लगी है आप इसमें सेलिंग बैश लगाखी कड़ी जैसे टगा सकते हो आप इसको बस आज की वीडियो मुझे इतना ही बताना था बाकि एक चुटी सी रिवीव वीडियो अपने उनकिसान भाईयों को सब्सक्राइब आपको एक नेक्स्ट वीडियो में एक नेक्स्ट आस कताब और तब तक के लिए नमस्कार जैहिन या बारत दोस्तों पुर्ण